Hello everyone, my name is Himani Chauhan and welcome to our channel GyaanMantra. So आज हम पढ़ने वाले हैं इंग्लिश पेडागॉजी का चैप्टर नंबर फाइव जिसका नेम है methods of teaching grammar. So अगर आप हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट जुड़ाइए। सो स्टार्ट करते हैं देखिए वीडियो हमारी आज की, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं methods of teaching grammar. So थोड़ा सा मैं बता दूं कि पढ़ना क्या क्या है। देखिए, पहले तो हम ग्रामर के बारे में पढ़ेंगे कि भाई ग्रामर क्या है और ग्रामर को क्यों पढ़ाया जाता है, क्यों मतलब इंग्लिश टीचिंग में ग्रामर का क्या एम है, क्यों पढ़ाना ज़रूरी है ग्रामर को, इसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे कि क्या-क्या मेथड्स होते हैं ग्रामर को पढ़ाने के, जिसको एक टीचर क्लास में यूज़ करके आसानी से ग्रामर को पढ़ा सकता है। एंड लास्ट में हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे इस चैप्टर के। तो ऐसे ही हम पूरा फॉलो करेंगे अपना जो स्ट्रेटेजी है। बस आपको क्या करना है, हमारे साथ पूरी वीडियो देखनी है, बिकॉज अगर आपने एक भी पॉइंट मिस कर दिया तो क्या पता आपका एक क्वेश्चन छूट जाए, क्योंकि यहाँ से मोस्ट ऑफ दो क्वेश्चन कभी-कभी बन जाती हैं इस, इस चैप्टर से। ठीक है, तो ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी सारे चैप्टर भी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो प्लीज़ आप ध्यान से पढ़ें। सो स्टार्ट करते हैं methods of teaching grammar, जिसमें हमें सबसे पहले पढ़ना है व्हाट इज ग्रामर, ग्रामर क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि grammar is the system of a language. With the grammar, with the help of grammar, words are used, classified and structured together to form coherent spoken और रिटन कम्युनिकेशन। ठीक है, अब थोड़ा सा मैं इसे आपको समझा देती हूँ। देखिए, ग्रामर हमारे सिस्टम, हमारी लैंग्वेज का एक सिस्टम है। यानी अगर आप कोई भी लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, अगर आप कोई भाषा पढ़ रही हो तो उस भाषा को पढ़ने का भी तो एक तरीका होगा ना कि किस तरीके से आपको भाषा पढ़नी है। ऐसा तो नहीं कि कुछ भी पढ़ लोगे, तो उसका एक सिस्टम, उसका एक तरीका ही क्या होता है, ग्रामर होता है। उसके बाद हम ग्रामर की मदद से वर्ड्स को यूज़ करना सीख जाते हैं कि भाई शब्दों का हमें किस तरीके से इस्तेमाल करना है। ठीक है, अगर हम वर्ड की डेफिनेशन ही पढ़ें तो वर्ड्स होता क्या है, एक सिस्टमेटिकल अरेंजमेंट होती है अल्फ़ाबेट्स की जिसका कोई मीनिंग बने। ठीक है, अब मैंने आपको ये लिख दिया, अगर मुझे सन लिखना है तो आप ऐसे ही लिखते हो ना हमेशा सन। यहाँ पे क्या हो रही है, जो लेटर्स है उसके इस तरीके से आपने अरेंजमेंट करे जिसका कोई मतलब निकला, लेकिन इसी को ही मैं जो मैंने सन लिखा है इसको यू एन एस लिख दूं तो इसका कोई मतलब हो जाएगा, यू एन एस इसका कोई मतलब है नहीं ना। तो इसका मतलब ग्रामर हमें हेल्प करती है किसी भी चीज़ को आप क्या कर सकते हो, यूज़ कैसे करना है आपको, क्लासीफाई उसको कैसे करना है और उसका जो स्ट्रक्चर बनेगा वो कैसे बनेगा, ये सारी चीज़ों में हमें ग्रामर जो है बहुत ज़्यादा मदद करती है। इसके बाद हमारा जो रिटन कम्युनिकेशन है, जो हमारा स्पोकन है, बोलने का जो तरीका है, कोहेरेंट का मतलब होता है स्पष्ट तरीके से हम किसी भी चीज़ को बोल सकते हैं और लिख सकते हैं। अगर आप देखिए लिख रहे हो, ठीक है, तो लिखने का भी एक तरीका होता है ना, आप कोई सेंटेंस लिख रहे हो तो उल्टा सीधा तो लिखोगे नहीं, इस तरीके से लिखोगे कि भाई दूसरे को तो समझ में आए। तो ग्रामर का आपने यूज़ किया क्योंकि वहाँ पे आपने तरीका इस्तेमाल किया है जो सेंटेंस है उसको लिखने में, ठीक है। तो ग्रामर हमारा हर तरीके से जो है वो हेल्प करती है किसी भी लैंग्वेज को सीखने में, या फिर आप कह लीजिए किसी भी चीज़ को बोलने के लिए, लिखने के लिए ग्रामर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, ठीक है। बेसिकली हम इसका यूज़ करते हैं सेकंड लैंग्वेज को सीखने के लिए ग्रामर का, क्योंकि फर्स्ट लैंग्वेज जो आपकी मातृभाषा है उसे तो आप बिना ग्रामर रूल्स के ही सीख लेते हो, लेकिन जो आपकी सेकंड लैंग्वेज यानी जो आपकी टारगेट लैंग्वेज होते हैं उसे सीखने के लिए आपको ग्रामर सीखना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इंग्लिश जब हम सीखते हैं तो वहाँ पे हम रूल्स वगैरह बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, उसके बाद हम इंग्लिश सीखना शुरू करते हैं। तो ग्रामर तो समझ में आ गया कि ग्रामर होता क्या है। इसके बाद थोड़ा सा जान लीजिए कि इसके एम क्या होते हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, कि भाई जो ग्रामर टीच हमें कराया जाता है क्यों कराया जाता है, इसको हमें मतलब क्या ज़रूरत है ग्रामर पढ़ने की, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, understanding of a structure of English language. English language के स्ट्रक्चर को समझने में ग्रामर मदद करती है, क्योंकि देखिए जब आप इंग्लिश पढ़ रही हो या फिर आप इंग्लिश लिख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, वहाँ पे आपको ग्रामर की ज़रूरत तो पड़ेगी। अगर आपने कोई वर्ड लिखा, मान लीजिए इंग्लिश ही लिखा, तो इसमें भी हमारी ग्रामर लगी। क्या ग्रामर लगी? यहाँ पे आपने अल्फ़ाबेट्स को एक सिस्टमेटिक तरीके से क्या किया, अरेंज किया, ठीक है। तो यही मैंने आपको बताया कि ग्रामर हमारी हर तरीके से हेल्प करती है, चाहे वो english language को समझने में हो, चाहे उसके स्ट्रक्चर को बनाने में हो, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखिए, to enable learners to express their ideas logically and correctly. अब आपके मन में कोई आइडिया आया, आपको उसको बताना है, चाहे आप बोल के बताओ चाहे आप लिख के बताओ, लेकिन अगर आपका आइडिया सही तरीके से आप, आप क्या करोगे, दूसरों तक पहुंचाओगे, तभी तो उसे समझ में आएगा ना। या फिर टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी बोल दोगे तो फिर उसे समझ में तो बिल्कुल नहीं आएगा। तो यही बोला गया है कि भाई अगर आपको अपने आइडियाज़ दूसरों को एक्सप्रेस करनी है एक लॉजिकली या करेक्ट तरीके से, सही तरीके से, तो वहाँ पे भी आपकी जो ग्रामर है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, ठीक है। तीसरा पॉइंट देखिए हमारे पास क्या है, डेवलप द मेंटल एबिलिटीज़, यानी आपके जो मानसिक क्षमताएं हैं उसको डेवलप यानी बढ़ाने में मदद करती है। कैसे? जब आप इंग्लिश ग्रामर सीख जाते हो तो आप बहुत जगह उसका यूज़ करना सीख जाते हो, चाहे वो अपनी बात कह रहे हो, चाहे किसी की बात को समझ रहे हो, ठीक है। तो हर जगह आप उसका यूज़ करोगे और जितना ही ज़्यादा आप किसी चीज़ को यूज़ करते हो उतनी ही आपकी मेंटल एबिलिटी या मेंटल पावर जो है वो एनहेंस यानी बढ़ती जाती है। इसलिए बोला गया है डेवलप द मेंटल एबिलिटीज़। अगला पॉइंट देखिए क्या है, assimilate the correct patterns of language, ठीक है। एसिमिलेट का मतलब होता है लर्न करना या फिर किसी चीज़ को समझना। जो लैंग्वेज है उसके सही पैटर्न्स को समझना, ये भी चीज़ जो है वो हमारे में डेवलप करती है ग्रामर। पैटर्न का मतलब क्या होता है, देखिए तरीका।
ठीक है कि भाई लैंग्वेज है, भाषा है, हर किसी का एक पैटर्न है। यानी जब आप इंग्लिश पढ़ते हो तो इस तरीके से अल्फ़ाबेट्स, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं ना, फिर आप अल्फ़ाबेट्स के बाद वर्ड पढ़ना शुरू कर दो, फिर वर्ड्स के बाद सेंटेंस शुरू कर देते हो, उसके बाद तो आप रीडिंग वगैरह करना शुरू कर देते हो। एक तरीके से आप लैंग्वेज को पैटर्न समझ रहे हो। लाइक जैसे आप हिंदी पढ़ते हो तो आपको वहाँ पे ए, आ, ई, ई और क, ख, ग ये सब पढ़ना पड़ता है, तो वो हिंदी के पैटर्न्स हो गए। तो कोई भी लैंग्वेज है उसके सही पैटर्न्स को समझने में, लर्न करने में ग्रामर हमारी मदद करती है। लास्ट पॉइंट देखिए, to develop taste for creativity. ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्रिएटिव बनाती है ग्रामर, ठीक है, क्योंकि आप ग्रामर सीख जाते हो तो बहुत ज़्यादा यूज़ करना आप उसका सीख लेते हो। जब आप यूज़ करोगे तो मेंटल एबिलिटी के साथ साथ क्रिएटिविटी भी बढ़ती रहती है, इसलिए बोला गया है to develop taste for creativity. तो इन सारी चीज़ों के लिए हमें ग्रामर पढ़ाई जाती है कि हम अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस करना सीख जाएं, हमारी मेंटल एबिलिटी तेज हो जाए, हम लैंग्वेज के पैटर्न्स को सीख जाएं, उसका स्ट्रक्चर सीख जाए, कैसे हमें लैंग्वेज को पढ़ना है, कैसे टीच करना है, मतलब ये सारी चीज़ें सीखेंगे तब जब आपको ग्रामर अच्छे से आएगी। इसलिए ग्रामर पढ़ाई जाती है और इसका इम्पोर्टेंस रोल होता है किसी भी लैंग्वेज को सीखने में। तो इतना तो आपको समझ में आ गया कि ग्रामर क्या होता है और ग्रामर क्यों पढ़ाई जाती है, क्यों हमें इसको क्यों ज़रूरत होती है, ठीक है। अब बेसिक हमारी जो अब मेन जो बात है, जो हमारा चैप्टर है methods of teaching grammar, उस पे आ जाते हैं, ठीक है। तो methods of teaching grammar में हमारा सबसे पहला जो मेथड आता है वो है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। मैंने कोई पैराग्राफ यहाँ पर आपके लिए नहीं लिखे हैं, सिर्फ मैंने आपको यहाँ पे पॉइंट्स में लिखे हैं और अगर आपने ये पॉइंट्स अच्छे से समझ लिए तो 100% गारंटी आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इन पॉइंट्स से ही एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो बनता है। सबसे पहला पॉइंट देखिए, ये ट्रेडिशनल और क्लासिकल मेथड, ये दोनों ध्यान रखना कि जो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड होता है उसे हम ट्रेडिशनल मेथड और क्लासिकल मेथड कहते हैं, ठीक है। इसके बाद है थर्ड पॉइंट हमारा target language translate into their mother tongue. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको थोड़ा सा समझना। देखिए जो आपकी टारगेट लैंग्वेज है, यानी जो आपकी सेकंड लैंग्वेज अगर आपको इंग्लिश पढ़ाई जा रही है तो उसको कन्वर्ट करके पढ़ाते हैं, यानी आपकी मदर टंग का इसमें काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है और उसको कन्वर्ट करके आपको इंग्लिश सिखाई जाती है, यानी यहाँ पे ट्रांसलेशन का यूज़ किया जाता है। ये पुराना मेथड था, इसलिए यहाँ पे बोला गया ना ट्रेडिशनल मेथड, या इसे आप कह लीजिए ये ओल्डेस्ट मेथड है, सबसे ज़्यादा पुराना मेथड है ये, जिसमें आपको ट्रांसलेट कर करके पढ़ाया जाता था, ठीक है। मान लीजिए आपकी मदर टंग हिंदी है, आपको इंग्लिश पढ़ाना है तो हिंदी से ट्रांसलेट कर करके आपको इंग्लिश सिखाई जाएगी। इस तरीका, ये तरीका इस्तेमाल किया जाता था ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, Focus on rules, written text और कॉम्प्रिहेंशन। ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ और सिर्फ रूल जो नियम है और जो लिखा हुआ टेक्स्ट है उसी पे ही फोकस किया जाता था, क्योंकि जब आप ट्रांसलेट कर रहे हो तो वहाँ पे आपको रूल्स वगैरह सीखने पड़ेंगे। मान लीजिए आपको कोई एक सेंटेंस दे दिया, वह घर जा रहा था, तो इसको ट्रांसलेट करने के लिए थोड़े से रूल्स पता होने चाहिए कि भाई सब्जेक्ट क्या होता है, कौन सी वर्ब यहाँ पे लगेगी, ये कौन सा टेंस है, तो ये सारे के सारे आपको रूल्स पता होंगे तभी आप ट्रांसलेट कर पाओगे। तो यहाँ पे ज़्यादा फोकस ट्रांसलेशन पे यानी रूल्स पे किया जाता था, जो आप टेक्स्ट लिखा हो उस टेक्स्ट पे ज़्यादा फोकस किया जाता था, यानी इतना ज़्यादा स्पोकन पे फोकस नहीं किया जाता, सारा जो फोकस था वो किस पे था, सिर्फ और सिर्फ रूल्स पे फोकस किया जाता था। इसलिए इसे बोला गया है डिडक्टिवली, कि जो ग्रामर है उसे पढ़ाया जाता था डिडक्टिवली। अभी डिडक्टिवली क्या होता है इसके बारे में भी सुन लीजिए, क्योंकि मैंने आपको दो मेथड बताए थे, एक मेथड बताया था inductive, एक मेथड बताया था डिडक्टिव, अगर आपने पढ़ा होगा last videos, last to last videos में, ठीक है। तो देखिए inductive मेथड में क्या होता है, सॉरी uh, यहाँ पे deductive मेथड है ना, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए deductive मेथड जो होता है उसे हिंदी में कहते हैं निगमन विधि। अब आप हिंदी में समझ गए होंगे जब मैंने निगमन बोल दिया, यानी पहले आपको रूल्स बताए जाएंगे, नियम बताए जाएंगे, बाद में एग्जाम्पल की तरफ लेके जाएंगे। यही बोला है कि रूल्स पे ही फोकस किया जाता है, ठीक है। इसलिए बोला गया है कि जो ग्रामर है वो डिडक्टिवली पढ़ाई जाती है। Spoken aspect of a language is neglected. यहाँ पे जो स्पोकन एस्पेक्ट है यानी स्पीकिंग में बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता था, सिर्फ रीडिंग और राइटिंग इन दोनों ही चीज़ पे फोकस किया जाता है कि आप जो पढ़ रहे हो, आप जो लिख रहे हो उसी पे ही पूरा फोकस किया जाता है, रूल्स याद कराए जाते हैं। तो एक क्रैमिंग मेथड, एक तरीके से रट्टा दिलवाना होता था जो पहले करवाया जाता था, लेकिन अब नहीं करवाया जाता, इस मेथड को यूज़ अब नहीं किया जाता, ये ट्रेडिशनल मेथड है, ठीक है। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट ही पूछा जाता है, ठीक है, कि कौन सा ऐसा मेथड है जिसमें आपको मदर टंग का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ट्रांसलेशन मेथड में, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में सबसे ज़्यादा मदर टंग का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन यहीं से ही बन जाएगा जितने मैंने ये पॉइंट्स आपको सिखाए हैं। तो फर्स्ट वाला क्लियर हो गया, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, इसके तो नाम से ही पता चल रहा है, ग्रामर ट्रांसलेशन या फिर ट्रांसलेट करके पढ़ेंगे, और ट्रांसलेट कैसे करेंगे, अपनी मदर टंग से, जो भी आप टारगेट लैंग्वेज सीख रहे हो, ठीक है। तो चलिए सेकंड वाले पे चलते हैं। तो सेकंड मेथड आता है हमारा डायरेक्ट मेथड, ठीक है। अभी डायरेक्ट मेथड क्या कहता है, पहली बात, पहले पॉइंट ध्यान रखें कि ये नेचुरल मेथड होता है टीचिंग इंग्लिश का, ठीक है। जैसे पहला वाला कौन सा था, क्लासिकल मेथड था, ये कैसा है, नेचुरल मेथड है। सेकंड पॉइंट देखिए, target language is taught in the same language. इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपको टारगेट लैंग्वेज पढ़ाई जाती है, यानी जो आपको इंग्लिश पढ़ाई जाएगी वो इंग्लिश में ही बोल के पढ़ाई जाएगी, ठीक है। मान लीजिए कोई आप रूल्स सिखा रहे हो, कुछ भी सिखा रहे हो बच्चों को, एग्जाम्पल बता रहे हो, कुछ भी बोल रहे हो, ट्रांसलेशन का यूज़ नहीं करोगे, जो लैंग्वेज सिखा रहे हो उसी लैंग्वेज में बात करोगे कि भाई आपको इंग्लिश सिखाई जा रही है तो इंग्लिश में बात करो, पूरा आपको इंग्लिश बोलना है, नहीं तो फाइन लग जाएगा। मतलब स्ट्रिक्टली आपको उसी लैंग्वेज में सीखना होता है जो लैंग्वेज आप पढ़ा रहे हो, ठीक है। इंग्लिश पढ़ा रहे हो तो इंग्लिश ही बोलना है क्लास में, ओके। अगला है no using of mother tongue. तो मैंने वही बोला कि जिस लैंग्वेज को आप सिखा रहे हो उसी लैंग्वेज में बातचीत भी करनी है, उसी लैंग्वेज में सब कुछ करना है, इसलिए मदर टंग का बिल्कुल भी यूज़ नहीं होता है। कोई ट्रांसलेशन यहाँ पे नहीं होती है कि भाई आपको अगर, अ, इंग्लिश सिखाई जा रही है तो आपकी मदर टंग से ट्रांसलेट कर करके सिखाओगे, नहीं, आपको कोई ट्रांसलेशन नहीं कराई जाएगी, कोई मदर टंग का यूज़ नहीं करोगे, वही लैंग्वेज बोलोगे जो लैंग्वेज पढ़ाई जा रही है। अगला पॉइंट देखिए, grammar in taught inductively. Inductively का मतलब क्या होता है? इंडक्टिवली को हिंदी में कहते हैं आगमन विधि, यानी पहले आपको एग्जाम्पल बताए जाएंगे, बाद में रूल्स की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो ये अच्छा मेथड होता है पढ़ने का, क्योंकि यहाँ, यहाँ पे आपके स्पोकन एस्पेक्ट पे ध्यान दिया जाता है। जो ओरल ड्रिल्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कराई जाती हैं, आपको स्पीकिंग जो स्किल है उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। अदरवाइज आपके रीडिंग राइटिंग में इतना फोकस नहीं करते, क्योंकि ये आपको सिखाता है कि आपको कैसे कोई लैंग्वेज है उसे यूज़ करना है, ठीक है। क्योंकि आप बातचीत इंग्लिश में कर रहे हो, सीख इंग्लिश में रहे हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस इंग्लिश पे रहेगा, तो आप जल्दी भी सीख जाओगे क्योंकि आप उसी चीज़ में बोल रहे हो। तो यहाँ पे आपके स्पोकन एस्पेक्ट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, आप जल्दी से ही क्या करना सीख जाते हो, इंग्लिश को फ्लुएंटली बोलना सीख जाते हो। किसकी हेल्प से? डायरेक्ट मेथड की हेल्प से। तो बिल्कुल ऑपोजिट है, देखिए language uses it focused not the rules. आपको लैंग्वेज के यूसेस पे फोकस किया जाता है, आपको नियम इतने नहीं सिखाए जाते, आपको रट्टा नहीं लगवाया जाता है, आपको ज़्यादा फोकस किया जाता है कि आप लैंग्वेज को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना सीखो। तो इसलिए ये अच्छा मेथड होता है इंग्लिश ग्रामर को सिखाने का। तो क्लियर हो गया होगा सेकंड मेथड, जिसे हम कहते हैं डायरेक्ट मेथड। थर्ड मेथड की तरफ चलते हैं, तो थर्ड मेथड है बाइलिंगुअल मेथड। बाइलिंगुअल नाम से समझ गया होगा, बाई का मतलब क्या होता है, दो, यानी दो लैंग्वेज का यूज हो रहा होगा, लेकिन कैसे वो जरा सीखते हैं। फर्स्ट पॉइंट पढ़िए, target language is used but sometimes when child don't understand mother tongue is used. देखिए टारगेट लैंग्वेज का ही यहाँ पे यूज़ किया जाता है। आप जो भी लैंग्वेज सिखा रहे हो, मतलब आप जैसे इंग्लिश सिखा रहे हो तो इंग्लिश का ही यूज़ करोगे, लेकिन अगर मान लीजिए बच्चा समझ नहीं पा रहा है कि आप क्या कहना चाह रहे हो, तो टीचर उस, आ, उसकी मदर टंग को यूज़ कर सकता है। जैसे टीचर ने पूछा What is your favourite colour, एक क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, बच्चा नहीं समझ पा रहा कि भाई टीचर क्या कहना चाह रहा है, तो टीचर ने उसको मदर टंग में ट्रांसलेट करके पूछ लिया कि आपका जो फेवरेट कलर है वो क्या है। अब बच्चा समझ जाएगा, अच्छा मेरे फेवरेट कलर के बारे में पूछ रहे हैं। टीचर फिर से पूछेगा what is your favourite colour, तो अब बच्चा समझ गया कि भाई क्या टीचर ने पूछा है, तो वो उसका आंसर कर देगा। यानी इसमें चाइल्ड जो है वो मदर टंग का यूज़ नहीं करेगा, ओनली टीचर करेगा व्हेन इट नीडेड। जब ज़रूरत होगी तभी यहाँ पे मदर टंग का यूज़ किया जाएगा, अन्यथा यहाँ पे नहीं किया जाएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ टारगेट लैंग्वेज का ही यूज़ करना है। तो बाइलिंगुअल इसे इसलिए बोला गया है क्योंकि दो लैंग्वेज यूज़ करी जा रही हैं, लेकिन किसके द्वारा, टीचर के द्वारा ओनली, सीख के, ठीक है, बच्चा नहीं करेगा बिल्कुल भी। तो क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कि भाई ऐसा कौन सा मेथड है जिसमें चाइल्ड मदर टंग का यूज़ नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ टीचर करता है। तो ध्यान रखना बाइलिंगुअल मेथड है जिसमें टीचर ही, अ, मदर टंग का यूज़ करके बच्चों को कन्वर्ट करके पूछ सकता है, ज़्यादा यूज़ नहीं करेगा, लेकिन जब ज़रूरत लगी कि मान लो उसे समझ में नहीं आ रहा, टीचर को लगा कि हाँ भाई इस बच्चे को समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा सा उसे मदर टंग में पूछ लो, तब मदर टंग का यूज़ करो, वरना ज़्यादा यूज़ नहीं करना। ज़्यादा यूज़ हमें किसका करना है, सिर्फ और सिर्फ अपनी टारगेट लैंग्वेज का करना है। तो थर्ड क्लियर हो गया होगा। चलिए फोर्थ की तरफ चलते हैं, जिसमें हमारे पास मेथड है ऑडियो लिंगुअल मेथड। इसे कहते हैं आर्मी मेथड। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना कि आर्मी मेथड बोला जाता है ऑडियो लिंगुअल मेथड को। क्यों बोला जाता है वो मैं अभी आपको बताऊंगी। सेकंड पॉइंट देखिए, focus on sound and sentence pattern, यानी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ साउंड और सेंटेंस पैटर्न पे ही फोकस किया जाता है। आप नाम से थोड़ा सा ध्यान रखना, ऑडियो क्या किया जाता है, देखिए पहले मेथड अपनाया जाता था जब आर्मी वगैरह के लोगों में, मतलब जो डिटेक्टिव्स वगैरह होते थे ना, तो आपको पता है कि डिटेक्टिव्स को तो अलग-अलग कंट्रीज़ में जाना भेजते थे भाई, वहाँ पे चीज़ों को देखने के लिए, खोजने के लिए, ठीक है। तो उनको अलग-अलग देशों की थोड़ी-थोड़ी चीज़ें सिखाई जाती थी कि भाई आपको हेलो कैसे बोलना है, आपको वहाँ के कुछ जो मेन मेन वर्ड्स थे वो सिखाए जाते थे। और कैसे सिखाए जाते थे, आपको साउंड सुनाई जाती थी, आपको ऑडियो सुनाई जाती थी और उसको सुन सुन के आप उसको रट्टा मार लेते थे, ठीक है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कराई जाती थी ओरल ड्रिल्स की और प्रोनाउंसिएशन की। जो वर्ड आपको सुनाया जा रहा है उसकी प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा उसे सुनो, ठीक है। तो वो सुन लेते थे ज़्यादा से ज़्यादा, तो उन्हें वो लैंग्वेज का थोड़े बहुत टर्म्स आ जाते थे, तो वो हेल्प करता था उन्हें, ठीक है। ये डायरेक्ट मेथड की तरह ही है। सिमिलरली मान लीजिए आपको चाइना में जाना है तो चाइनीज़ सीखनी है आपको, तो चाइनीज़ के आपको थोड़े से वर्ड सिखा दिए, उसी में आप सुन रहे हो, उसी में बोल रहे हो, तो वो चीज़ें आपको जल्दी आ जाती हैं। इसलिए बोला जाता है कि थोड़ा थोड़ा डायरेक्ट मेथड की तरह है। अगला है कि target language is taught in the same language. वही बात है कि अगर आपको चाइनीज़ सीखनी है तो भाई चाइनीज़ में ही बोलिए, थोड़ा सा चाइनीज़ ही भाषा को सुनिए, चाइनीज़ ही बोलिए, तभी आपको जल्दी से वो चीज़ आ जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा डायरेक्ट मेथड की तरह पूरा नहीं है बट थोड़ा बहुत है, तो इसे कहते हैं हम ऑडियो लिंगुअल मेथड।
अगले मेथड की तरफ चलते हैं तो फिफ्थ मेथड आता है लैंग्वेज इमर्शन मेथड। इमर्शन का मतलब होता है किसी चीज़ में डूब जाना, मतलब पूरा उसमें, अ, पूरा दिन वही चीज़ करते रहना, इमर्शन करना, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, learners is allowed and made to immerse in second language in whole day. मतलब लर्नर जो सीखने वाला है उसे अलाउ किया जाता है, या फिर वो जो सेकेंड लैंग्वेज सीख रहा है वो पूरा ही दिन उसे ही पढ़ता रहेगा, उसे ही सुनता रहेगा, उसे ही बोलता रहेगा। इमर्स यानी पूरा उसमें डूब जाएगा पूरा दिन, यानी पूरे दिन भर वो जो भी काम करेगा, जो भी पढ़ रहा है, जो भी एक्टिविटी कर रहा है, वो उसी लैंग्वेज में करेगा, यानी सेकेंड लैंग्वेज में करेगा, ठीक है। He use only target language to learn other subjects and other activities. यानी अगर उसे अदर सब्जेक्ट को पढ़ना है या कोई अदर एक्टिविटीज सीखनी है तो सिर्फ और सिर्फ वो अपनी टारगेट लैंग्वेज का ही यूज़ करेगा। इसलिए मैंने बोल दिया यहाँ पे कि वो पूरा दिन जो है वो अपनी उसी लैंग्वेज को पढ़ता है, ठीक है। तो कोई भी काम करेगा अपनी टारगेट लैंग्वेज में करेगा, यानी अपनी इंग्लिश में करेगा, क्योंकि हमारे देश की टारगेट लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश है। अगला पॉइंट है कि teacher use only English language. Teacher भी क्या करेगा, english language बोलेगा, बच्चा भी english language बोलेगा। इस तरीके से आप उसे जितना, मतलब अगर आप उसे पूरा दिन एक ही चीज़ पढ़ाओगे तो ऑब्वियसली वो थोड़ा तो सीख ही जाएगा। तो इसे बोलते हैं लैंग्वेज इमर्शन मेथड। ओके, चलिए अगले मेथड की तरफ चलते हैं। देखिए ये इतने इंड-, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जो स्टार्टिंग में मैंने आपको ग्रामर ट्रांसलेशन और डायरेक्ट मेथड बताए थे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। और अब ये जो मेथड आए सिक्स्थ inductive deductive method, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, formulate rules with the help of examples, ठीक है। यहाँ पे आपको रूल्स बनाए जाते हैं examples की हेल्प लेके, ठीक है। inductive deductive method में क्या करते हैं हम, examples लेके चलते हैं, पहले examples क्लियर करते हैं, देन उसके बाद क्या करते हैं, उसके रूल्स की तरफ चले जाते हैं। सेकंड पॉइंट है this method becomes practical, real and scientific. क्योंकि देखिए जब आपको examples बताए जाते हैं तो आपके आसपास की चीज़ों को, अ, जोड़ तोड़ के, आपके आसपास की चीज़ों को देख के वही examples आपको बता दिए जाते हैं, तो ये काफ़ी प्रैक्टिकल और रियल मेथड होता है और साइंटिफिक इस मेथड को बोला जाता है। अगला पॉइंट आता है it stimulates the power of thinking and reasoning, यानी ये बढ़ाता है हमारी पावर ऑफ थिंकिंग को और रीजनिंग को। आप कैसे बढ़ाता है, क्योंकि जब आप देखिए आप examples, आपने बच्चों से कुछ examples मान लीजिए पूछ लिए, फिर आप बच्चों से कहते हो कि इसमें कुछ सिमिलैरिटीज हैं इन examples में तो ढूंढो, तो वहाँ पे बच्चा अपनी थिंकिंग को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद स्टूडेंट्स क्या करते हैं, कुछ कंक्लूजन वहाँ से निकालते हैं कि हाँ भाई ये ये examples तो मिल रहे हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको नाउन पढ़ाना है तो बच्चों से आपने पूछा कि कुछ एग्जाम, कुछ ऐसी चीज़ों के नाम बताओ जिन्हें आप जानते हो, तो बच्चों ने कुछ अपने दोस्तों के नाम बता दिए, कुछ शहरों के नाम बता दिए, तो बच्चों ने यहाँ पे सोचा कि हमने बहुत सारे बच्चों के नाम बताए, बहुत सारे शहर, देश, कंट्रीज़ के नाम बताए, तो वो वहाँ पे इसको में कंक्लूज़न लेके आएंगे कि हाँ भाई हम इसने कैटेगरीज में बांट दिया कि हमने यहाँ पे कुछ बच्चों के कुछ मतलब स्टूडेंट के नाम बता दिए, कुछ हमने शहरों के नाम बता दिए। तो यहाँ पे वो सोचेंगे कि उन्होंने क्या-क्या बताया है। इसके बाद टीचर उन्हें रूल बता देगा कि आपने जो, अ, स्टूडेंट्स के नेम, जो शहरों के नेम बताए, उन्हें ही नाउन्स कहते हैं। तो यहाँ पे आपको थिंकिंग का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जाता है, not force to cram the rules. Cram का मतलब होता है रटवाना, यानी आपको रूल्स रटवाने पे ध्यान नहीं दिया जाता, आपको प्रैक्टिकल चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे कराई जाती हैं। ठीक है, तो सिक्स मेथड भी क्लियर होगा, ये इंपॉर्टेंट मेथड है तो इसे भी आप ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखें। तो देखिए हमारे जितने भी मेथड्स हैं वो तो सारे क्लियर हो गए। अब इनके बेस पे जो क्वेश्चंस हैं ना उनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे पास आता है वो क्या है। देखिए अगर किसी भी टॉपिक में ना प्रॉब्लम लगे तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लिया करना, बस आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which of these is central to the teaching and learning of language, यानी teaching और लैंग्वेज को सीखने का जो सेंट्रल है यानी केंद्र है वो क्या है इनमें से, लिसनिंग, स्पीकिंग, ग्रामर या फिर क्रिटिकल थिंकिंग। तो आप अगर कोई लैंग्वेज सीख रहे हो, ठीक है, मैंने आपको बताया जब भी हम कोई लैंग्वेज को सीखते हैं तो वहाँ पे ग्रामर हमारी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि लैंग्वेज को एक्वायर करते हैं वहाँ पे तो ग्रामर क्रिटिकल रूल्स का कोई मतलब नहीं है, लेकिन जब आप लैंग्वेज लर्न करते हो तो वहाँ पे ग्रामर ही आपका मुख्य केंद्र होता है। ठीक है, इसलिए वो, इसलिए यहाँ पे इस पूरे चैप्टर में ग्रामर के बारे में ही हमने पढ़ा और बार बार हमने क्या बोला, टारगेट लैंग्वेज। तो टारगेट लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, उस जिस लैंग्वेज को हम सीखते हैं उस लैंग्वेज को बोला जाता है टारगेट लैंग्वेज, और उसके लिए ग्रामर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए फर्स्ट क्वेश्चन का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, अच्छे से पढ़ना है क्वेश्चन को। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, a teacher shows some objects present in the class and ask children to tell their names. मतलब एक टीचर ने क्या किया, कुछ ऑब्जेक्ट्स को क्लास में प्रेजेंट किया और बच्चों से पूछा कि इनके नाम बताओ। ठीक है, she writes their response on the black board. जो जो बच्चों ने नाम बताए होंगे वो उसने ब्लैक बोर्ड पे लिख दिए। And tells that all these name are used for some object which are called nouns. और उसने फिर बताया कि जो ऑब्जेक्ट्स उन्होंने बताए हैं, जिन जो जो उन्होंने नाम लिखे हैं, इन्हें बोला जाता है नाउन्स। तो अब यहाँ पे उसने किस मेथड का यूज़ किया है तो आपको बताना है। तो ऑप्शंस में है आपके पास classical method, incidental method, deductive method और inductive मेथड। देखिए क्लासिकल मेथड तो होगा नहीं, क्लासिकल यानी जो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड होता है उसे क्लासिकल मेथड कहते हैं।
वहाँ पे तो रूल्स ही याद कराए जाते हैं और examples पे तो फोकस किया नहीं जाता। और वहाँ पे तो आप डिडक्टिवली क्या कैसे चलते हो, डिडक्टिवली चलते हो, यानी पहले रूल्स सीखते हो। बट यहाँ पे टीचर ने पहले examples लेके चला है, बाद में उसने रूल बताया है कि बाद में बताया कि जो ये आपने examples उसने जो बोर्ड पे लिखे हैं इसे नाउन कहते हैं, यानी यहाँ पे हम एग्जाम्पल से रूल की तरफ गए हैं, तो इंसिडेंटल नहीं होगा। डिडक्टिव में तो हम उल्टा चलते हैं, रूल्स टू नियम चलते हैं। अब यहाँ पे हमारा कौन सा होगा, inductive मेथड होगा। तो ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा, आपको एक क्या दे दिया जाएगा, आपको एक सिचुएशन दे दी जाएगी और उसके बेस पे आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो आंसर हो जाएगा inductive मेथड, क्योंकि inductive मेथड में हम एग्जाम्पल से रूल की तरफ चलते हैं। तो टीचर ने भी यहाँ पे यही किया, पहले बच्चों को एग्जाम्पल पूछ लिए और उसके बाद में रूल बता दिया कि भाई जो भी चीज़ें आपने बताई वो क्या है, नाउन है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं भाई। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या है। थर्ड क्वेश्चन में हमसे बोला है which of the following statement is true in the context of grammar. ठीक है, इनमें से, अ, ये नहीं आएगा, ठीक है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है grammar की तरफ से। अगर हम बात करें फर्स्ट स्टेटमेंट की तो बोला है provides a set of rules that should be followed, यानी जो भी आपको रूल्स बताए जा रहे हैं उसको फॉलो करना। सेकंड में बोला है grammar has no rule in the learning of foreign language, grammar के तो कोई रूल ही नहीं होते किसी फॉरेन लैंग्वेज को लर्न करने के लिए, ऐसा तो नहीं है, रूल्स तो होते हैं grammar के। सी ऑप्शन है knowledge of grammar helps with fluency in speech, मतलब आपको जो स्पीच बोलते हो उसमें जो फ्लुएंसी आती है उसमें आपकी grammar की नॉलेज हेल्प करती है। और लास्ट हमारा जो पॉइंट है वो है grammar is a system of language which helps in polishing our speaking and writing skill. Grammar एक लैंग्वेज का सिस्टम है जो पॉलिशिंग करता है, मतलब जो, अ, पॉलिशिंग का मतलब चमकाना नहीं हुआ, पॉलिशिंग का मतलब है आपकी जो चीज़ है उसको और इम्प्रूव करना, ठीक है, यानी आपका जो स्पीकिंग और राइटिंग स्किल है उसको और इम्प्रूव करने में हेल्प करती है। तो यही बात हमने पढ़ी थी सबसे पहले जब हमने पढ़ा था कि grammar क्या है, यही बिल्कुल इसका सही आंसर है कि grammar हमारे लैंग्वेज का सिस्टम है जो हमें हेल्प करता है स्ट्रक्चर को समझने में, उस लैंग्वेज के पैटर्न को समझने में, उस लैंग्वेज में जो हम बोल रहे हैं, जो लिख रहे हैं उसको इम्प्रूव करने में। तो फोर्थ वाला पॉइंट ही हमारा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब ऑप्शंस जो हैं वो गलत है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, when young learners are taught to improve their spelling and punctuation. देखिए पंक्चुएशन होता है जो आप कहीं कॉमा लगाते हो, कहीं फुल स्टॉप लगाते हो, ठीक है, कहीं एक्सक्लेमेटरी साइन लगाते हो, इन्वर्टेड कॉमास लगाते हो, इन्हें पंक्चुएशन बोला जाता है। तो जब एक यंग लर्नर जो है उसको पढ़ाई जाती है स्पेलिंग एंड पंक्चुएशन, मतलब वो इम्प्रूव करना चाहता है, अ, अपनी पंक्चुएशन और स्पेलिंग को, तो दे विल उसे करना चाहिए। एनहेंस देयर फ्लुएंसी, अपनी फ्लुएंसी को बढ़ाना चाहिए। क्रिएटिविटी को नर्चर यानी क्रिएटिविटी को इम्प्रूव करना चाहिए। लिसनिंग स्किल को शार्पन करना चाहिए या फिर अपनी एक्यूरेसी को इम्प्रूव करना चाहिए। तो ऑब्वियसली जब आप अपनी स्पेलिंग और पंक्चुएशन को ठीक करना चाहते हो तो आप अपनी एक्यूरेसी को ही तो इम्प्रूव करोगे ना। जहाँ भी चीज़ें आप गलत कर रहे हो, अगर आप स्पेलिंग्स को गलत कर रहे हो तो उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करो, बार बार स्पेलिंग पे ध्यान दो कि कहाँ स्पेलिंग में गड़-, गड़बड़ हो रही है और उसी को ही क्या करो, अपनी एक्यूरेसी को और ज़्यादा इम्प्रूव करो। तो फोर्थ का डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, a teacher of class fifth is planning to teach grammar, which one of the following might be a good strategy for teaching grammar. भाई क्लास फिफ्थ का कोई टीचर है जो कि ग्रामर को पढ़ाने की प्लानिंग कर रहा है, अब उसे कौन सी स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए जो नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से। तो पढ़ लेते हैं ऑप्शंस को। फर्स्ट में है giving the practice of grammar in context as a strategy, जो भी कॉन्टेक्स्ट है उसमें जो ग्रामर है उसकी प्रैक्टिस कराना, या स्टूडेंट्स को बोल देना कि भाई केयरफुली नोट करो जो भी मैं टीचर, जो भी मैं रूल्स वगैरह लिख रहा हूँ ब्लैक बोर्ड पे, या आप क्लियर एक्सप्लेनेशन दोगे रूल्स की विद examples के साथ, या फिर asking student to do drill work only to learn rules. देखिए ज़्यादा फोकस तो आप ये नहीं करोगे ना, एक तो रूल्स पे आप फोकस ज़्यादा नहीं करोगे, तो यहाँ से आपके जो बी ऑप्शन और डी ऑप्शन कट हो जाएंगे। क्यों? खाली आप बच्चों से बोल दो जो रूल लिख रहे हो उसी पे फोकस करो, तो ये तो अच्छी स्ट्रैटेजी नहीं होती। इसके बाद जो ए ऑप्शन है वो भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो आप कॉन्टेक्स्ट में आपकी जो ग्रामर है सिर्फ उसी को ही पढ़ाना आपकी स्ट्रेटेजी नहीं है, आपको बच्चों को क्लियर एक्सप्लेनेशन देना है वो भी examples के साथ। इसलिए इसका सी वाला ऑप्शन सही होगा। जब आप बच्चों को एक्सप्लेनेशन के साथ रूल समझाओगे, एग्जाम्पल दोगे उस रूल्स के, तो बच्चे ज़्यादा अच्छे से समझेंगे। या फिर आप क्या करो, दूसरी तरफ तो आप सिखा बस बोर्ड पे लिख दो और बोल तो लिख दो इसे, तो वहाँ तो बच्चों को आप रटवाना सिखवा रहे हो ना, तो वो मेथड आप यूज़ नहीं करोगे ग्रामर सिखाने के लिए। आप हमेशा जो भी रूल्स सिख पढ़ा रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो, उसको एग्जाम्पल से एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करोगे तो ज़्यादा उन्हें समझ में आएगा। इसलिए सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए ग्रामर से रिलेटेड हो गया, क्योंकि ग्रामर पढ़ रहे हैं तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। चूज द करेक्ट स्पेलिंग, तो इन चारों में से कौन से स्पेलिंग सही है? देखिए डजेंट लिखा है, डजेंट का मतलब होता है, इसको फुल फॉर्म लिखते हैं डज नॉट। तो जब हम इस डज नॉट को इकट्ठा करके लिखते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, एन तक लिखते हैं और फिर ऊपर कॉमा लगाते हैं और फिर टी लिखते हैं, तो हमारा इसका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। थोड़ी थोड़ी मिस्टेक है हर किसी में, तो आपको यही चीज़ें ध्यान से पढ़नी है। और ग्रामर भी हमें यही चीज़ सिखाती है कि आपको जो वर्ड लिखा है उसको आपको सिस्टमेटिकली कैसे अरेंज करना है। तो सिक्स्थ का सी ऑप्शन सही होगा।
सेवन क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा है सीटेट ने। डिप्थोंग्स आर, डिप्थोंग्स क्या होते हैं? तो देखिए डिप्थोंग्स ऐसे वर्ड होते हैं जिसमें डबल वोवल साउंड आती है। अब मैं आपको बताऊंगी कैसे। जैसे मैंने लिखा बॉय, डबल वोवल साउंड आती है। वोवल मतलब जो ए ई आई ओ यू की साउंड होती है ना, वो दो आती हैं। अब बॉय जब आपने लिखा तो बॉय को पढ़ो, बॉ ए, तो यहाँ पे एक तो ओ की साउंड आई है और एक आई है ए की साउंड, तो आपको यहाँ पे दो साउंड मिल रही हैं बॉय में। इसी तरीके से अगर मैं बोलूँ फाइन, फाइन पढ़ो जरा, फा इन, तो यहाँ पे एक तो आ की साउंड मिल रही है और एक ई की साउंड मिल रही है। तो जब भी किसी वर्ड में, एक ही वर्ड में दो वोवल के साउंड मिले, ऐसे वर्ड्स को हम कहते हैं diphthongs. Question is very very important, तो इस क्वेश्चन को ज़रूर आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का देखते हैं क्या है। A word with same spelling and same pronunciation as another but with a different meaning. एक वर्ड, दो वर्ड ऐसे जिनकी सेम स्पेलिंग है और सेम ही उनको बोला जाता है, प्रोनाउंसिएशन भी सेम है लेकिन उनके मीनिंग अलग अलग है। ऐसे वर्ड्स को क्या बोला जाता है? तो ऐसे वर्ड को बोला जाता है होमोनियम। ऑप्शन ए बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। मैं आपको ये वर्ड जितने भी कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं ना, ये सारे क्लियर करूंगी। पहले चैप्टर्स थोड़े से क्लियर कर लेते हैं। देखिए जैसे मैंने लिखा, एक तो लिखा है बैट और बैट। अब इस बैट के दो मीनिंग होते हैं। कैसे? इस एक बैट होता है चमगादड़, ठीक है, जिसको हम पढ़ते हैं चमगादड़, आप सुन भी रहे होंगे कोरोना वायरस पे बहुत ज़्यादा चमगादड़ का चल रहा है। और एक बैट का मतलब होता है बल्ला, जिससे आप क्रिकेट खेलते हो। तो जब आपने यहाँ पे देखा कि दोनों बैट की तो स्पेलिंग बिल्कुल सेम है, प्रोनाउंसिएशन भी सेम है, बट दोनों के मीनिंग अलग है, ऐसे वर्ड्स को क्या कहते हैं? होमोनियम कहते हैं, ठीक है। बाकी ऑप्शन थोड़ा सा बता दूं, होमोफोन्स ऐसे वर्ड होते हैं जिनकी प्रोनाउंसिएशन तो सेम होती है लेकिन स्पेलिंग डिफरेंट है और मीनिंग भी डिफरेंट है, ठीक है। होमोनियम में सेम ही स्पेलिंग होती है और सेम ही प्रोनाउंसिएशन होती है, बट होमोफोन, फोन का मतलब है साउंड, तो प्रोनाउंसिएशन तो सेम होगी लेकिन स्पेलिंग डिफरेंट होगी। जैसे एक होता है सी और एक होता है सी, तो ये दोनों को तो प्रोनाउंसिएशन में सेम बोला, लेकिन जब आप सी को बोलोगे तो इसे होता है देखना और इस सी का मतलब होता है समुद्र, तो दोनों की स्पेलिंग अलग और मीनिंग अलग, ठीक है। एंटोनिम्स तो विपरीत होते हैं, विपरीतार्थक शब्द, और सिनोनिम होते हैं समानार्थक शब्द, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो था वो ऑप्शन नंबर ए था। तो वीडियो हमारी आज की तो समाप्त हो गई। आई होप सो वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। ज़रूर आप मुझे कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी एंड चैप्टर क्लियर हुआ या नहीं हुआ। ऐसे ही हम नेक्स्ट वीडियो में अगला चैप्टर पढ़ेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अगर हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो जल्दी से हमारे चैनल से जुड़ें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.